Hello friends, welcome to my Study Fit Of Physical Education channel. दोस्तों, मध्य प्रदेश वर्ग two and UPTGT, UPLTGREAD, BPSC tre4 सभी के लिए मैं प्रैक्टिस करा रही हूँ। जैसा कि आपका जो एमपी वर्ग टू का जो एग्ज़ाम है अक्टूबर शुरुआत में या अक्टूबर लास्ट भी हो सकता है, बट अक्टूबर में एग्ज़ाम होने की पूरी संभावना है। एंड डेली बेसिस पर आप प्रैक्टिस करते रहिए मेरे साथ। जैसा कि आप जानते हैं पूरा थ्योरी सेशन मैंने कंप्लीट कराया हुआ है। जिसको भी थ्योरी सेशन पढ़ना है चैनल के Playlist में जाइए, एक एक चीज़ का Playlist वहाँ पे बना हुआ है। तो दोस्तों मैं डेली बेसिस पे आपको प्रैक्टिस करा रही हूँ। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है, नेशनल फिटनेस कॉर्प्स कब आरंभ किया गया? When was the National Fitness Corps started? तो दोस्तों नेशनल फिटनेस कॉर्प्स जो है वह उन्नीस सौ पैंसठ से स्टार्ट हुआ, nineteen sixty five. Question number two है, किस संस्थान ने भारत में अधिकतम कोचों को प्रशिक्षित किया है? Which institute has trained maximum number of coaches in India? तो दोस्तों अधिकतम कोचों को प्रशिक्षित किया है कौन सा संस्थान इंडिया में? तो वह संस्थान है N S N I S Patiala. Option number B, N S N I S Patiala, यानी कि Netaji Subhash National Institute of Sports. Netaji Subhash National Institute of Sports की स्थापना सात मई उन्नीस सौ इकसठ को एन आई एस यानी नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स के नाम से हुआ था। फिर इसका नाम एन एस एन आई एस तेईस जनवरी उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में एन आई एस से नाम बदलकर एन एस एन आई एस यानी Netaji Subhash National Institute of Sports रखा गया। ये सभी चीज़ें याद रखिएगा। एंड दोस्तों जो N S N I S Patiala है एशिया का सबसे बड़ा खेल संस्थान है और यह एशिया के मक्का के नाम से भी प्रसिद्ध है, खेलों का मक्का के नाम से। तो यहाँ पे जो ये हमारा संस्था है यह आमतौर पर राष्ट्रीय खेल संस्था एन आई एस के रूप में जाना जाता है। यह भारतीय खेल प्राधिकरण यानी स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का अकादमिक विंग और है, यानी कि जो साई के चार कार्यात्मक खंड होते हैं, फंक्शनल विंग्स होते हैं, जिसमें से शैक्षणिक विंग्स यानी कि जो अकादमिक खंड है उसमें दो आते हैं, एक खेलों के लिए अकादमिक खंड और एक शारीरिक शिक्षा के लिए अकादमिक खंड। जो खेलों के लिए अकादमिक खंड है वो है N S N I S Patiala और शारीरिक शिक्षा के लिए अकादमिक खंड जो है वो है त्रिवेंद्रम में L N C P E के रूप में। तो दोस्तों जो जिसने अधिकतम कोचों को प्रशिक्षित किया N S N I S Patiala जो है, यह प्रशिक्षक का प्रशिक्षण ले रहे खिलाड़ी खिलाड़ियों को एक वर्षीय डिप्लोमा कोर्स कराता है और इसमें स्पोर्ट्स कोचिंग में दो वर्षीय मास्टर्स कोर्स भी चलता है एंड स्पोर्ट्स मेडिसिन में दो वर्षीय डिप्लोमा कोर्स भी चलता है एंड शारीरिक शिक्षा अध्यापकों के लिए छः सप्ताह के सर्टिफिकेट कोर्स और सेवारत प्रशिक्षकों के लिए पुनश्चर्या पाठ्यक्रम भी यहाँ पे चलता है। एंड क्वेश्चन नंबर थ्री है, कौन सा उत्तोलक खेल प्रक्रिया में सबसे ज़्यादा प्रभावशाली होता है? Which lever is most effective in the group game process? तो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होता है तृतीय प्रकार का उत्तोलक। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर होगा, तृतीय प्रकार का उत्तोलक। जैसे कि तीसरे क्लास लीवर सिस्टम का उपयोग शरीर की गति को बढ़ाने और व्यापक गति की अनुमति देने के लिए किया जाता है। जैसे कि आप जानते हैं दोस्तों, मैंने आपको कई बार ट्रिक बताया हुआ है एफ ए आर, ठीक है, एफ ए आर तीन सौ बारह, यानी कि जो फर्स्ट प्रकार का लीवर होता है वो उसमें एक्सिस बीच में होता है फोर्स एंड रेसिस्टेंस के। द्वितीय प्रकार के लीवर में रेसिस्टेंस यानी भार बीच में होता है फोर्स और एक्सिस के, और तृतीय प्रकार के लीवर में फोर्स यानी बल बीच में होता है एक्सिस और रेसिस्टेंस के। उत्तोलक के बारे में डिटेल में आपको जानना है तो आप चैनल के Playlist में जाइए और किनसियोलॉजी बायोमैकेनिक्स के Playlist में जाकर के वहाँ पे देख सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं आपको बता रही हूँ कि जो हमारा प्रथम प्रकार का उत्तोलक है उसे संतुलन का लीवर, द्वितीय प्रकार के लीवर को बल का लीवर, तृतीय प्रकार के लीवर को गति का लीवर कहते हैं। फर्स्ट प्रकार के लीवर जो हमारे बॉडी में एग्जाम्पल है एक्सटेंशन ऑफ फोर आर्म यानी अग्रबाहु को फैलाना, एंड एंकल फ्लेक्शन यानी टखने को मोड़ना, एंड सिर को आगे और पीछे झुकाना, एंड वॉलीबॉल में स्मैश करना और वी सिटअप, ये सभी फर्स्ट प्रथम प्रकार के उत्तोलक के एग्जाम्पल हैं। द्वितीय प्रकार जिसमें फोर्स रेसिस्टेंस यानी भार बीच में होता है, जैसे नींबू निचोड़ने का मशीन, कूड़ा उठाने का मशीन। हमारे बॉडी में द्वितीय प्रकार के उत्तोलक का एग्जाम्पल है जैसे प्लांटर फ्लेक्शन, पंजे के ऊपर की ओर मुड़ना एंड ड्रिप्स या पुशअप लगाना, जबड़े का खुलना बंद होना एंड बास्केटबॉल और वॉलीबॉल में पंजे से जंप लेना, ये सभी द्वितीय प्रकार के उत्तोलक का एग्जाम्पल है। एंड तृतीय प्रकार के उत्तोलक जिसमें फोर्स बीच में होता है, जिसमें नाव चलाना, बेलचे से मिट्टी उठाना आता है। हमारे बॉडी में तृतीय प्रकार के उत्तोलक का एग्जाम्पल है जैसे आर्म फ्लेक्शन यानी हाथ को मोड़ना, थाई फ्लेक्शन जांघ को मोड़ना, हैमस्ट्रिंग कर्ल घुटने का मुड़ना, सिट अप हाथ को ऊपर उठाना, ये सभी तृतीय प्रकार के उत्तोलक का एग्जाम्पल है। क्वेश्चन नंबर फोर है कि निम्नलिखित में से कौन सा परीक्षण कार्डियोवैस्कुलर क्षमता के लिए है? Which of the following test is for cardiovascular capacity? तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जो जेसीआर टेस्ट है सामान्य मोटर क्षमता को मापता है, ऑफर टेस्ट है मोटर पर क्षमता को मापता है, क्राउस वेबर जो परीक्षण है वह मिनिमम मस्कुलर फिटनेस यानी कि न्यूनतम मांसपेशी क्षमता को मापता है। यहाँ पे कार्डियोवैस्कुलर क्षमता किसके लिए है? तो हार्वर्ड स्टेप परीक्षण के लिए। हार्वर्ड स्टेप परीक्षण जिसकी खोज उन्नीस सौ तिरालीस में ल्यूसिन ब्राहुआ ने हार्वर्ड विश्वविद्यालय अमेरिका में स्टूडेंट पर सबसे पहले प्रयोग किया। इसका प्रारंभ प्रारंभ में लड़कों के लिए किया गया था। क्वेश्चन नंबर फाइव है, ग्रीन स्टिक शब्द किससे संबंधित है? The term green stick is related to. तो दोस्तों ग्रीन स्टिक जो शब्द है वह रिलेटेड है, यह क्या है? एक डिफॉर्मिटीज है, फ्रैक्चर है, ठीक है। तो विभंजन या हिंदी में इंग्लिश में हो गया फ्रैक्चर। जैसे कि आप जानते हैं फ्रैक्चर जो ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर होता है ये छोटे बच्चों में होता है। जैसे कि जो हरी डंडी यानी स्टिक होती है तो उसको हम जब तोड़ते हैं तो वो टूटता नहीं है बल्कि मुड़ जाता है, उसी के आधार पर इसका नाम ग्रीन स्टिक रखा गया है। इसमें हड्डियाँ मुड़ जाती हैं, टूटती नहीं है, इसलिए इसे अनकम्प्लीट फ्रैक्चर भी बोलते हैं। हरी छड़ी को तोड़ा जाता है तो वह मुड़ जाता है लेकिन टूटता नहीं है। इसी आधार पर इस समस्या का नाम ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर पड़ा है। इससे पार्शियल फ्रैक्चर भी कहते हैं। सभी फ्रैक्चर के बारे में डिटेल में जानना है तो आप स्पोर्ट्स मेडिसिन के Playlist में चले जाइए, वहाँ पे सभी चोटों के बारे में डिटेल में बताया गया है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, डेंड्राइट्स निम्न में से किसका भाग है? Dendrites are part of which of the following. जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं डेंड्राइट्स जो है वो न्यूरॉन यानी कि तंत्रिका कोशिका का भाग है। हमारे न्यूरॉन में तीन भाग होते हैं, एक होता है सेल बॉडी जो ए बीच वाला, दूसरा होता है आपका ये है आपका डेंड्राइट्स, ठीक है, ये डेंड्राइट्स है, और तीसरा भाग होता है सेल बॉडी से ही निकलता है आपका एक्सॉन। एक्सॉन जो है ये एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक संदेशों को ले जाता है। तो ये हमारा डेंड्राइट्स क्या करता है, संदेश प्राप्त करता होता है, संदेशों को प्राप्त करके कहाँ ले जाता है, सेल बॉडी की ओर। फिर सेल बॉडी से ये संदेश जो है एक्सॉन के द्वारा दूसरे न्यूरॉन या मांसपेशियों या अंगों तक पहुंचाया जाता है। तो यहाँ पे तीन भाग होते हैं न्यूरॉन्स के, dendrites, cell body and axon. Dendrites जो है संदेश प्राप्त करता होता है और संदेश, संदेश को प्राप्त करके सेल बॉडी की ओर भेजता है, और एक्सॉन जो है प्रेषण करता है यानी भेजने वाला होता है दूसरे न्यूरॉन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि शब्द परकूशन किससे संबंधित है? The term percussion is related to. तो दोस्तों परकूशन शब्द जो है वो मालिश से संबंधित है। परकूशन शब्द किससे संबंधित है? मालिश से संबंधित है। जैसा कि मालिश जो है फ्रेंच शब्द है मसाज, जिसका अर्थ होता है फ्रिक्शन ऑफ नीडिंग, गुथते हुए घर्षण करना। ये चार प्रकार का होता है, stroking, pressure, percussion and shaking, यानी कि सहलाना, दबाना, थपथपाना एंड झकझोरना। यहाँ परक्यूजन का मतलब होता है थपथपाना, जो चार प्रकार का होता है, हैकिंग, क्यूपिंग, बीटिंग, पाउंडिंग। मालिश के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो स्पोर्ट्स मेडिसिन के Playlist में जाइए, वहाँ मालिश को इस तरीके से बताया गया है एक ही वीडियो में शॉर्ट में ट्रिक के साथ, जिसे आप हमेशा याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर एट है, इनमें से कौन सा मनोरंजन का प्रकार नहीं है? Which of the following is not a type of entertainment या रिक्रिएशन। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सामुदायिक मनोरंजन यानी कम्युनिटी इंटरटेनमेंट या रिक्रिएशन एंड व्यावसायिक मनोरंजन, संस्थागत मनोरंजन है, बट यहाँ पे नियोजन मनोरंजन का भाग नहीं है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, खेल प्रबंधन में प्रथम चरण क्या होता है? What is the first step in sports management? तो दोस्तों स्पोर्ट्स मैनेजमेंट का प्रथम चरण क्या होता है?
तो प्रथम चरण होता है नियोजन। क्या होता है? नियोजन, यानी प्लानिंग। किसी भी चीज़ को करने से पहले आप प्लानिंग करते हैं, नियोजन करते हैं, स्ट्रेटजी बनाते हैं। यहाँ पे प्लानिंग आपका प्रथम चरण होगा। ठीक है, नियोजन के बिना जो है खेल का प्रबंधन नहीं किया जाता। कोई भी आप काम करेंगे, अगर प्लानिंग के साथ नहीं करेंगे, एकाएक शुरू करेंगे तो आवश्यक है कि आप उसमें घाटा ही पाएंगे या वो सही ढंग से नहीं हो पाएगा। इसी प्लानिंग जो है एक बेस्ट होता है किसी भी चीज़ को शुरू करने से पहले। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्न में से कौन सा एक उत्तम परीक्षण का मापदंड नहीं है? Which of the following is not a criterion on of a good test. जैसे कि मैंने आपको बताया हुआ है criteria for a good test के बारे में डिटेल में बताया हुआ है। टेस्ट मेजरमेंट एंड इवैल्यूएशन के Playlist में जाइए, वहाँ पे सभी चीज़ें मिल जाएगा। इसके लिए होता है reliability, validity, objectivity, norms and standard, जिसमें से आपका यहाँ पे रिलायबिलिटी होगा, यहाँ पे ऑब्जेक्टिविटी होगा, रिलायबिलिटी होगा, वैलिडिटी होगा, यानी कि विषयनिष्ठता होगा, विश्वसनीयता होगा, वैधता होगा, बट व्यक्तिनिष्ठता यहाँ पे गुड क्राइटेरिया फॉर टेस्ट के लिए नहीं होगा। ठीक है, यहाँ पे option number B right answer होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि फेफड़ों को ढकने वाली आवरण को क्या कहा जाता है? What is the covering of lungs called? तो दोस्तों लंग्स यानी कि फेफड़ों को ढकने वाले को हम कहते हैं प्लूरा। क्या कहते हैं? प्लूरा से ढका रहता है, जिसमें प्लूरल नामक द्रव होता है जो फेफड़ों को सुरक्षा करता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि हथेली को नीचे की ओर घुमाने को क्या कहते हैं? Turning the palm downwards is called. तो दोस्तों हथेली को नीचे की ओर घुमाने को हम क्या कहते हैं? यानी पेट के बल लेटना और हथेली को नीचे की ओर घुमाना, जमीन को फेस करना, इसको हम कहते हैं प्रोनेशन। इसको क्या कहते हैं? प्रोनेशन। ठीक है, और हथेली को ऊपर यानी आसमान की ओर घुमाना और यानी पीठ के बल लेटना, ये होता है सुपाइनेशन। और इन्वर्जन होता है पैर की उंगलियों को नीचे की तरफ मोड़ना, और ईवर्जन, एवर्जन होता है पैर की उंगलियों को ऊपर की तरफ मोड़ना।
क्वेश्चन नंबर तेरह है, फॉर्टलेक प्रशिक्षण विधि को विकसित किया था। Fartlek training method was developed by, तो दोस्तों इसको उन्नीस सौ सैंतीस में गोस्टा होमलर ने बनाया हुआ था सहनशीलता यानी कि एंड्योरेंस को डेवलप करने के लिए। जैसा कि आप जानते हैं यह स्वीडिश शब्द है गोस्टा होमलर, जो फॉर्टलेक है शब्द है स्वीडिश, जिसका अर्थ होता है स्पीड प्ले। ये तेज और आसान रनों की एक वैकल्पिक अंतःक्रिया है जिसे मूल रूप से फार्टलेक, जिसका अर्थ स्वीडिश में स्पीड प्ले है, इस तरह विकसित किया गया है कि एक व्यक्ति थकने तक तेज दौड़ सकता है, फिर तेज गति पर लौटने से पहले अपने सांस को पकड़ने के लिए कुछ समय के लिए धीमा दौड़ सकता है। क्वेश्चन नंबर चौदह है दोस्तों कि हृदय की सबसे बाहरी परत को क्या कहते हैं? The outer most layer of the heart is called. दोस्तों तीन मांसपेशीय परतों से बना होता है हृदय, एपिकार्डियम, मायोकार्डियम, एंडोकार्डियम। यहाँ पे एपिकार्डियम नहीं दिया है तो यहाँ पे इनमें से कोई नहीं ऑप्शन दे दिया है, तो यहाँ पे इनमें से कोई नहीं आपका राइट आंसर होगा। जो सबसे बाहरी परत एपिकार्डियम होता है वो पेरिकार्डियम के दो परतों से बना होता है जिसके बीच में सरस नामक द्रव भरा रहता है। याद रखिएगा, जो हमारे हृदय को बाहरी चीज़ों से सुरक्षा करता है। अगर यहाँ पे इनमें से कोई नहीं ऑप्शन नहीं दिया रहता तो आपका पेरिकार्डियम राइट हो जाता, बट इनमें से कोई नहीं ऑप्शन दिया है तो इनमें से कोई नहीं आपका राइट होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, जैविक प्रक्रिया कौन सी है? Which is a biological process. तो यहाँ पे वातावरण, पोषक, आत्मिक, ये तीनों जैविक प्रक्रिया नहीं है। यहाँ पे वंशानुगत जो है एक जैविक प्रक्रिया है, हेरिडिटी जो है एक जैविक प्रक्रिया है जिसमें जो है वह प्रक्रिया जिसके द्वारा माता-पिता के शारीरिक व मानसिक गुण संतान तक पहुंचते हैं, जैविक प्रक्रिया कहलाता है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, एनाबॉलिक स्टेरॉयड सीधे असर डालता है। एनाबॉलिक स्टेरॉयड डायरेक्टली अफेक्ट, तो डायरेक्टली किस पे अफेक्ट करता है? ये मसल्स पर डायरेक्ट अफेक्ट करता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर होगा, मसल्स पर यानी मांसपेशियों पर। दोस्तों एनाबॉलिक स्टेरॉयड्स जो है दुनिया में, खेल की दुनिया में सबसे अधिक डोपिंग के रूप में प्रयोग होता है। इसको शॉर्ट में हम कहते हैं ए ए एस, ठीक है, ए ए एस। एनाबॉलिक स्टेरॉयड को हम शॉर्ट में ए ए एस करते हैं, यानी कि इसका फुल फॉर्म होगा एंड्रोजेनिक एनाबॉलिक स्टेरॉयड, जिसमें से एंड्रोजेनिक का अर्थ होता है पौरुष तत्व यानी मस्क्यूलिन, और एनाबॉलिक का अर्थ होता है टिश्यू बिल्डिंग यानी ऊतकों का निर्माण। एनाबॉलिक स्टेरॉयड को पुरुष के हार्मोन टेस्टोस्टेरोन जैसा समझा जाता है।
और दोस्तों इसके सेवन से वसा की मात्रा कम हो जाती है, पेशियों की ताकत और सहनशीलता में असीम वृद्धि हो जाती है। एंड जो सर जो व्यक्ति लेता है इसको वो मानसिक रूप से अपने आप को मजबूत समझने लगता है। अगर इसको महिलाएं प्रयोग करती हैं तो महिलाओं के इसके प्रयोग से पुरुष तत्व यानी पुरुष वाले लक्षण आने लगते हैं, जैसे कि आवाज़ भारी होना, दाढ़ी मूछ आना आदि आदि चीज़ें। इसके अंतर्गत बहुत सारे एजेंट्स आते हैं, जैसे कि nandrolone, stanozolol, testosterone, trenbolone, methyl testosterone, metenolone and trihydrogestrinone and estrinone. दोस्तों आपको डोपिंग के बारे में अच्छे से जानना है तो स्पोर्ट्स मेडिसिन के Playlist में जाइए। डोपिंग को मैंने ऐसे तरीके से बताया हुआ है कि आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा, आसानी से आपको सभी चीज़ें याद हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्न में से कौन सा व्यक्तित्व का घटक नहीं है? Which of the following is not a component of personality? तो दोस्तों फिजिकल, मेंटल, सोशल है, बट रिलीजियस यानी कि धार्मिक यहाँ पे नहीं है व्यक्तित्व का घटक। क्वेश्चन नंबर अठारह है कि निम्न में से कौन सा वृद्धि के नमूनों को नियंत्रित करता है? Which of the following control the pattern of growth? तो यहाँ भी आप देख सकते हैं जो वृद्धि के नमूने को कंट्रोल करता है वो होता है जीन्स। जो हमारे कोशिका में दोस्तों केंद्रक होता है, यानी कि केंद्रक में जो है धागे नुमा संरचना होती है जिसे क्रोमोटिन या गुण जालिका कहते हैं, जो आगे चलकर बहुत सारे जालिकाओं में बढ़ जाता है लंबे लंबे धागों में, जिसे हम गुणसूत्र यानी क्रोमोसोम्स कहते हैं। उसी क्रोमोसोम्स में जो डीएनए या हिस्टोन प्रोटीन का बना होता है, तो डीएनए से जीन का निर्माण होता है और जीन जो है वो अनुवांशिकता के वाहक होते हैं, जो एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में अनुवांशिक लक्षणों को ले जाते हैं। यानी कि जीन्स वृद्धि के नमूनों को नियंत्रित करता है। जीन्स हमारे शरीर का खाका है। यह एक ऐसा खाका है जो किसी भी जीव के अस्तित्व के लिए आवश्यक होता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि शारीरिक शिक्षा में प्रयोगात्मक अनुसंधान पद्धति प्रदान करती है। Experimental research method in physical education provides. तो दोस्तों शारीरिक शिक्षा में प्रयोगात्मक अनुसंधान पद्धति प्रदान करती है, इसमें से कौन सा ऑप्शन प्रदान करता होगा आप गेस कीजिए और सही आंसर दीजिए।
तो दोस्तों प्रयोगात्मक अनुसंधान के लिए यहाँ पे व्यवस्थित और वैज्ञानिक दृष्टिकोण आवश्यक होता है, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा क्रमबद्ध एवं तर्कपूर्ण शुद्ध अध्ययन। ठीक है, सिस्टमेटिक एंड लॉजिकल स्टडी जो है शारीरिक शिक्षा में प्रयोगात्मक अनुसंधान यानी research method in physical education प्रदान करती है। तो यहाँ पे जिनमें शोध करता है एक या एक से अधिक घर में हेर फेर करता है और अन्य चर में किसी भी परिवर्तन को नियंत्रित करता है और मापता है। क्वेश्चन नंबर बीस है, सर्वप्रथम इंट्रामुरल प्रतियोगिता किस देश में प्रारंभ हुई? In which country did intramural competition first start? तो दोस्तों फर्स्ट टाइम स्टार्ट इंट्रामुरल प्रतियोगिता जो है संयुक्त राज्य अमेरिका में हुआ। कहाँ हुआ? संयुक्त राज्य अमेरिका में हुआ, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। जो इंट्रामुरल कंपटीशन होता है यह जो है जो किसी एक ही संस्थान के खिलाड़ियों यानी चार दीवारी के अंदर आयोजित की जाती है। ऐसी प्रतियोगिताओं में सभी छात्रों को भाग लेने का अवसर मिलता है। जबकि एक्स्ट्रा मुरल क्या होता है? एक संस्थान से दूसरे संस्थान के बीच जो प्रतियोगिता आयोजित किया जाता है उसको एक्स्ट्रा मुरल कहते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है कि अंतराल प्रशिक्षण विधि द्वारा गति सहनशीलता बढ़ाने के लिए पूर्ण प्राप्ति समय है जब नाड़ी की गति नीचे आती है। The full attainment time for increasing speed tolerance by interval training method is when the pulse rate comes down to. तो दोस्तों जब अंतराल प्रशिक्षण यानी इंटरवल ट्रेनिंग आप कर रहे हैं तो इसमें क्या होता है कि अनकम्प्लीट रिकवरी दिया जाता है। इसमें अनकम्प्लीट रिकवरी दिया जाता है इंटरवल ट्रेनिंग मेथड में। जब इसमें अनकम्प्लीट रिकवरी दिया जाता है, जैसे कि इंटरवल ट्रेनिंग मेथड को उन्नीस सौ बीस में रेंडले व गर्चुरल विकिला ने बनाया था, इसको टेरेस प्रशिक्षण भी कहते हैं। यह सहनशीलता व गति सहनशीलता यानी इंडोरेंस एंड स्पीड इंडोरेंस को डेवलप करता है। इस विधि को रेस्ट एंड एफर्ट यानी आराम और प्रयास विधि भी कहा जाता है। यह विधि सबसे अच्छा सहनशीलता को विकसित करने के लिए बनाया गया है, जिसमें अभ्यास को तीव्रता से किया जाता है यानी हाई इंटेंसिटी के साथ किया जाता है, और दो अभ्यासों के मध्य क्षतिपूर्ति यानी रिकवरी के लिए समय अवधि जो है अधूरी यानी इनकम्प्लीट रखी जाती है। इस प्रकार इसमें जो है incomplete recovery of recovery between two repetition यानी दो अभ्यासों के बाद बीच जो है रिकवरी जो है इनकम्प्लीट रखा जाता है। अभ्यास के दौरान हार्ट रेट जो है एक सौ अस्सी प्रति मिनट हो जाता है।
इसमें कुछ समय तक क्रियाकलाप किया जाता है, फिर कुछ समय तक अभ्यास करके पुनः क्रियाकलाप आरंभ किया जाता है। ठीक है, तो कुछ समय तक क्रियाकलाप किया जाता है, अब फिर कुछ समय तक आराम करके पुनः क्रियाकलाप शुरू किया जाता है। यानी कि हृदय गति 180 तक जब पहुंच जाती है तब अधूरी क्षतिपूर्ति के आधार पर जब हृदय गति 120 से 140 प्रति मिनट पहुंचता है तो वैसे ही तुरंत अभ्यास शुरू कर दिया जाता है, यानी, यानी कि पूरा रिकवरी नहीं दिया जाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? 120 से 140 बीट्स प्रति मिनट, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, 21 का option number D. Question number 22 है कि निम्न में से कौन सी संभाव्यता प्रतिचयन विधि नहीं है? Which of the following is not a probability sampling method. Sampling method यानी संभाव्यता क्या होता है? मान लीजिए आपको पूरे बिहार की जनसंख्या को ज्ञात करना है कि कितने लड़के या कितनी लड़कियां हैं, तो आप किसी एक क्षेत्र का सैम्पलिंग लेंगे, उसी के आधार पर पूरे क्षेत्र का आप परसेंटेज निकाल करके ज्ञात करते हैं। यहाँ पे कोई विधि नहीं है सैम्पलिंग यानी कि संभाव्यता ज्ञात करने के लिए। तो यहाँ पे आपका कौन सी विधि नहीं है? यहाँ पे आपका क्रमानुसार प्रतिचयन विधि है, स्तरानुसार प्रतिचयन है, पुंजानुसार प्रतिचयन है, बट आपका सुविधा अनुसार प्रतिचयन नहीं है। ठीक है, कन्वेंशंस सैंपलिंग यहाँ पे नहीं है। क्वेश्चन नंबर 23 है, माध्यिका के लिए, माध्यिका से लिए गए बीच के 50% अंकों को क्या कहते हैं? The middle 50% marks taken from the median are called. तो दोस्तों इसको हम चतुर्थक विचलन कहते हैं, क्वार्टियल डिविएशन। तो यहाँ पे राइट आंसर हो गया आपका option number A. Question number 24 है, दीवार को धक्का देना किस प्रकार का संकुचन है? Pushing the wall is which type of contraction. तो दोस्तों पुशिंग द वॉल जिसमें मांसपेशियां जो है लंबाई न घट रही है न बढ़ रही है, गति होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, कोई चेंज नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे यह आइसोमेट्रिक कंट्रक्शन होगा। आइसोमेट्रिक कंट्रक्शन किसके अंतर्गत आ जाता है दोस्तों? स्टैटिक के अंतर्गत। ठीक है, स्टैटिक के अंतर्गत, यानी कि 24 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, static contraction होगा।
यानी कि दोस्तों जो आइसोमेट्रिक कंट्रक्शन होता है, जैसे कि स्ट्रेंथ को डेवलप करने की तीन विधियां होती हैं, आइसोटोनिक, आइसोमेट्रिक, आइसोकाइनेटिक। जो आइसोटोनिक आइसोमेट्रिक है उसकी खोज जो है उन्नीस सौ तिरपन में हेटिंगर और मूलर ने किया था। आइसोमेट्रिक का अर्थ होता है आइसो मतलब सेम, मेट्रिक मतलब लंबाई, यानी सेम लंबाई। इसमें प्रत्यक्ष कोई गति नहीं होती दिखाई देती, कार्य होता हुआ नहीं दिखाई देता, पेशियों की लंबाई सेम होता है, कोई परिवर्तन नहीं होता। इसे स्थिर अवस्था में होता है, स्टैटिक के अंतर्गत आता है। जैसे कि यहाँ दीवार को धकेलना, पुशिंग द बॉल, लगातार करने से शरीर का तापमान वृद्धि होता है, प्रतिदिन करने से पेशियों की आकृति और आकार में परिवर्तन होता है। एंड दूसरा होता है आइसोटोनिक, जिसकी खोज उन्नीस सौ चौवन में ली डोरी ने किया था। आइसो मतलब सेम, टोनिक मतलब तनाव, यानी सेम तनाव होता है, पेशियों की लंबाई घटती बढ़ती है। यह दो प्रकार का होता है, इस कंसेंट्रिक, इसेंट्रिक। जब पेशियों की लंबाई घटती है तो उसे हम कंसेंट्रिक कहते हैं, जब बढ़ती है तो उसे हम कहते हैं इसेंट्रिक। जो दोस्तों ये शक्ति प्राप्त करने की सर्वोत्तम विधि है आइसोटोनिक। इसमें कैलिस्थेनिक व्यायाम, एक ही स्थान पर दौड़ना, भार प्रशिक्षण, मेडिसिन बॉल थ्रो के साथ व्यायाम, यह उपकरणों तथा बिना उपकरणों के साथ दोनों के साथ किया जाता है। तीसरा होता है आइसोकाइनेटिक, जिसको जेम्स पेराइन ने उन्नीस सौ अड़सठ में खोजा था। मशीनों तथा की सहायता से ज़्यादातर किया जाता है। आइसोटोनिक का मतलब होता है आइसो मतलब सेम एंड टोनिक मतलब गति, यानी सेम गति होता है। यह पानी वाले खेलों जैसे कि रोइंग, नाव खेलना, तैरना आदि में अच्छा किया जाता है। यह विस्फोटक शक्ति और शक्ति सहनशीलता दोनों प्रकार का विकास करता है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है कि कौन सी आयु का पता आमतौर पर मनोवैज्ञानिक परीक्षणों से लगाया जाता है। Which age is usually determined by psychological test. तो दोस्तों साइकोलॉजिकल टेस्ट जो है मानसिक आयु यानी कि मेंटल एज से ज्ञात किया जाता है। यहाँ पे क्रोनोलॉजिकल एज, यहाँ पे थोड़ा अच्छे ढंग से मैं बता रही हूँ, ये मानसिक आयु हो गया मेंटल एज, ठीक है। और यहाँ पे आपका जो कालक्रमिक आयु है, जैसे कि दोस्तों मनोविज्ञान तथा शरीर रचना विज्ञान के आधार पर मनुष्य की आयु चार प्रकार से ज्ञात किया जाता है। कालक्रमिक आयु यानी क्रोनोलॉजिकल एज, शरीर रचना आयु यानी एनाटॉमिकल एज, शरीर क्रियात्मक आयु यानी फिजियोलॉजिकल एज, एंड चौथा मानसिक आयु यानी कि मेंटल एज। जो कालक्रमिक आयु होता है क्रोनोलॉजिकल एज, उसमें जन्म से लेकर वर्षों, महीनों और दिनों में ज्ञात किया जाता है। जैसे इसे इसलिए क्रोनोलॉज-, क्रोनोलॉ-, क्रोनोलॉजिकल एज यानी कि कालक्रमिक आयु को कैलेंडर आयु के नाम से भी जाना जाता है, इसलिए इसे स्कूल या मार्कशीट आयु के नाम से भी जाना जाता है। जैसे बारह पाँच उन्नीस सौ बहत्तर अर्थात बारह मई उन्नीस सौ बहत्तर, जैसे हम लोग का जो डेट ऑफ बर्थ लिखा जाता है ये कालक्रमिक आयु के अंतर्गत आएगा।
दूसरा होता है शरीर रचना आयु यानी कि एनाटॉमिकल एज, ये हमारे अस्थियों दांतों की गणना करके ज्ञात किया जाता है, यानी कि अंगों के पूर्ण विकास से आयु का पता लगाया जाता है। एनाटॉमिकल एज में दांतों की गणना करके स्केपुला अस्थि के आधार पर। दोस्तों एज की गणना के लिए हमारे दाहिने हाथ की जो रेडियल बोन होती है का प्रयोग किया जाता है, यानी कि इससे हड्डी की आयु का ज्ञात की जाती है। इसलिए दाएं हाथ के रेडियल बोन को हम एक्सरे एज के नाम से भी जाना जाता है। जैसे कि पेड़ों की आयु, दोस्तों पेड़ों की आयु कैसे ज्ञात किया जाता है, तो एनुअल रिंग होती है, जितने वर्ष हो जाता है उतने रिंग उसमें हो जाते हैं। तीसरा होता है क्रियात्मक आयु, शारीरिक क्रियात्मक आयु यानी फिजियोलॉजिकल एज, यानी जो लड़के लड़कियों में हार्मोनल चेंज होते हैं उसके आधार पर आयु ज्ञात किया जाता है। चौथा होता है मानसिक आयु यानी मेंटल एज, जिसे मानसिक परीक्षण किया जाता है। इसमें हम बालकों से उसकी आयु के अनुसार कार्यों की अपेक्षा करते हैं, यानी एक वर्ष का बालक यदि तीन वर्ष क्लास का बालक यदि वह जोड़ घटाव कर लेता है तो वह उसकी मानसिक आयु की सही है। यानी बुद्धि लब्धि यानी कि आईक्यू ज्ञात करने का सूत्र होता है मानसिक आयु बटे कालक्रमिक आयु गुणे सौ, यानी एम ए बटा सी ए गुणे सौ। आईक्यू ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है, एम ए बटा सी ए गुणे सौ, एम ए यानी मेंटल एज अपान सी ए मतलब क्रोनोलॉजिकल एज यानी वास्तविक आयु गुणे सौ। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है कि निम्न में से कौन सा प्रबंधन का कार्य नहीं है। Which of the following is not a function of management. तो दोस्तों इसे प्रबंधन का कार्य कौन नहीं है? यहाँ पे प्रबंधन का कार्य जो है यूनियन नेतृत्व नहीं है, ठीक है, यूनियन नेतृत्व नहीं है। एंड इसमें इसके अलावा planning and direction and coordination यानी नियोजन, निर्देशन एंड समन्वय, ये तीनों चीज़ें प्रबंधन यानी मैनेजमेंट का कार्य है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो the headquarters of the International Olympic Committee IOC का मुख्यालय जो है स्विट्जरलैंड में स्थित है। कहाँ है? स्विट्जरलैंड में। आईओसी की जो स्थापना हुआ था तेईस मई उन्नीस सौ अठारह सौ चौरानवे को पियरे डी कुबर्टिन के द्वारा पेरिस के सरबोर्ड नामक स्थान पर हुआ था। वर्तमान अध्यक्ष हैं थॉमस बाक। जैसा कि आप जानते हैं जो 23 जून ओलंपिक आईओसी की स्थापना जब हुआ है उसी के नाम पर 23 जून को प्रतिवर्ष ओलंपिक दिवस मनाया जाता है। और प्रथम बार ओलंपिक दिवस मनाने का स्टार्ट जो है 23 जून 1948 को हुआ। और ओलंपिक दिवस मनाने का जो विचार का श्रेय दिया जाता है चेकोस्लोवाकिया के डॉक्टर जोसेफ ब्रूस को। 2024 का जो ओलंपिक दिवस है उसका जो थीम है चलो आगे बढ़े और जश्न मनाएं, let's move and celebrate. Question number 28 है, किस प्रकार के पेशी तंतु लंबे समय तक चलने वाली क्रियाओं के लिए उपयुक्त होते हैं? Which type of muscles fibre are suitable for long duration? दोस्तों लॉन्ग ड्यूरेशन एक्टिविटी के लिए कौन सा मांसपेशी फाइबर सही होगा? तो आई होप कि आपने इसका सही आंसर टिक कर दिया होगा। जैसे कि हमारे मांसपेशी में दो मसल्स फाइबर दो प्रकार के होते हैं, red muscle fibre and white muscle fibre. जो रेड मसल फाइबर होता है वो स्लो ट्विस्ट फाइबर होता है, जो वाइट मसल फाइबर होता है वो फास्ट ट्विस्ट फाइबर होता है। यानी कि रेड मसल धीरे धीरे संकुचित होता है और वाइट मसल, सफ़ेद मसल जो है वह जल्दी जल्दी संकुचित होता है। तो जो रेड मसल होता है वह एरोबिक क्षमता वाले, जिसमें ऑक्सीजन का प्रयोग करके, यानी लॉन्ग समय के लिए, लंबे समय के लिए, जो इसमें एंड्योरेंस वाले खेलों में यह काम करता है, जैसे मैराथन जैसे लंबी दूरी के लिए जो है धीमा झटका पेशी यानी कि स्लो ट्विस्ट फाइबर मसल्स, यहाँ पे राइट आंसर होगा option number C, slow twist fibre, धीमा झटका पेशी। ठीक है, जबकि जो तेज झटका पेशी यानी कि फास्ट ट्विस्ट फाइबर होता है वो हाई इंटेंसिटी, कम समय की क्रियाएं, स्प्रिंटिंग या भारोत्तोलन यानी वेट लिफ्टिंग जैसे त्वरित शक्तिशाली स्ट्रेंथ वाले मसल्स वाले जैसे अनएरोबिक क्रियाओं वाले में गतिविधियों के लिए उपयुक्त होती है स्लो फास्ट ट्विस्ट यानी सफ़ेद मसल फाइबर। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, मांसपेशियों के अध्ययन को क्या कहते हैं? Study of muscles is called. आप सबको पता है इसको मायोलॉजी कहा जाता है। और अस्थियों के अध्ययन को ऑस्टियोलॉजी एंड शरीर क्रिया विज्ञान के अध्ययन को फिजियोलॉजी एंड शरीर की जो आकार आकृति की माप होता है उसे हम मानवमिति जैसे कि एंथ्रोपोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है।
क्वेश्चन नंबर तीस है, ट्रिपल जंप के रनवे की न्यूनतम लंबाई कितनी होती है? What is the minimum length of the runway for triple jump? जैसे कि ट्रिपल जंप में जो रनवे होता है, long jump and triple jump दोनों में चालीस से पैंतालीस मीटर होती है, तो न्यूनतम आपका चालीस मीटर हो जाएगा और जो है मैक्सिमम जो है यानी अधिकतम जो है पैंतालीस मीटर हो जाएगा। तो यहाँ पे न्यूनतम पूछा है तो न्यूनतम न्यूनतम आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए चालीस मीटर। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, गुरुत्वाकर्षण का प्रभाव अधिक होगा जब, the effect of gravity will be more when. दोस्तों जहाँ पे जो है तीनों तल सेजिटल, फ्रंटल, हॉरिजॉन्टल मिलते हैं, यानी कि जिस बिंदु पर समस्त भार कार्य करता है वहीं पे गुरुत्वाकर्षण बल सबसे अधिक होगा। तो वस्तु का भार जहाँ अधिक होगा, यहाँ पे right answer option number A हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। गुरुत्वाकर्षण बल वह बल है जो वस्तुओं को भार देता है और गिरने पर उन्हें जमीन पर गिरा देता है। दोस्तों गुरुत्वाकर्षण बल जितना नीचे होगा संतुलन उतना ही अच्छा होगा। जैसे आप जानते हैं कि जो महिलाओं का गुरुत्वाकर्षण सेंटर ग्रेविटी पॉइंट होता है पुरुषों से नीचे होता है, इसलिए संतुलन वाली क्रियाएं महिलाएं ज़्यादा अच्छे से करती हैं। तो यहाँ पे the weight of the object is more, आपका वस्तु का भार अधिक होगा, वहाँ पे गुरुत्वाकर्षण का प्रभाव सबसे अधिक होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, आधारभूत शोध को यह भी कहा जाता है, basic research is also called. तो आधारभूत शोध को दोस्तों शुद्ध शोध कहा जाता है, प्योर रिसर्च। आधारभूत शोध जिसे शुद्ध शोध या मौलिक शोध भी कहा जाता है, यह प्राकृतिक या घटनाओं को बेहतर समझने और भविष्यवाणी के लिए वैज्ञानिक सिद्धांतों को बेहतर बनाने के उद्देश्य से एक प्रकार का वैज्ञानिक शोध होता है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, जांघ के सामने की मांसपेशियों को किस नाम से जाना जाता है? What is the name of given name given to the muscles on the front of the thigh? तो दोस्तों जांघ के सामने यानी कि फ्रंट ऑफ द थाई जो मसल्स होती है उसे हम कहते हैं क्वाड्रिसेप्स मसल्स। क्वाड्रिसेप्स मसल्स जो है चार पेशियों से मिलकर बना होता है, rectus femoris, vastus lateralis, vastus medialis, vastus intermedialis. इन चारों को मिलाकर क्वाड्रिसेप्स मसल्स कहते हैं या क्वाड्रिसेप्स फेमोरिस कहते हैं।
यह घुटने को फैलाने और श्रोणि यानी हिप को मोड़ने में काम आता है। इस प्रकार जांघ के सामने की पेशी को हम क्वाड्रिसेप्स मसल्स कहते हैं और जांघ के पीछे की मसल्स को हैमस्ट्रिंग मसल्स कहते हैं, जो घुटने को मोड़ने में काम आता है। हैमस्ट्रिंग मसल भी तीन पेशियों सेमी मेम्ब्रेनियस, सेमी टेंडिनियस और बाइसेप्स फेमोरिस से मिलकर बना होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्लूटियस मसल्स जो है आपका हिप में पाया जाता है, ट्रेपेजियस जो होता है हमारे पीठ में पाया जाता है एंड सोलियस मसल्स निचले पाँव में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, एक फुटबॉल मैच में एक टीम को कितने टाइम आउट अनुमान है? How many time outs is a team expected to have in a football match? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं फुटबॉल मैच में एक भी टाइम आउट नहीं दिया जाता, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, प्राचीन ओलंपिक खेलों में जीतने वाले को कौन सा पुरस्कार दिया जाता था? तो दोस्तों प्राचीन ओलंपिक खेल में जो विजेता होता था उसको जैतून यानी जैतून की पत्तियों के मुकुट से सुशोभित किया जाता था। एंड जो आधुनिक ओलंपिक है इसमें विजेताओं को प्रथम बार पदक दिया गया 1904 सेंट लुइस में। एंड ओलंपिक में प्रथम बार ठोस स्वर्ण पदक आखिरी बार दिया गया 1912 स्टॉकहोम स्वीडन में। जैसा कि आप जानते हैं वर्तमान में स्वर्ण, रजत और कांस्य पदक दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, स्थिर ताकत को यह भी कहा जाता है, static strength is also called. तभी जस्ट मैं बताई हूँ, स्टैटिक स्ट्रेंथ के अंतर्गत आपका आइसोमेट्रिक आ जाता है और डायनामिक स्ट्रेंथ में आपका आइसोटोनिक, आइसोकाइनेटिक आ जाता है। तो यहाँ पे स्टैटिक स्ट्रेंथ है तो यहाँ पे आइसोमेट्रिक स्ट्रेंथ आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आइसोमेट्रिक व स्टैटिक अथवा एक्साइटिक संकुचन, पेशी का वह संकुचन है जिसमें तनाव तो विकसित हो जाता है लेकिन पेशी की लंबाई में कोई परिवर्तन नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, जॉनसन बास्केटबॉल परीक्षण से कौन सा संबंध नहीं है? Which is not related to Johnson basketball test. तो दोस्तों ये स्किल टेस्ट के अंतर्गत जॉनसन बास्केटबॉल टेस्ट में तीन खेल आइटम्स आते हैं, Johnson field goal speed test, basketball throw for accuracy and basketball dribble test. यहाँ पे field goal speed test, basketball throw for accuracy and dribble तीनों आते हैं, बट पेनी कप टेस्ट नहीं आते हैं। तो बास्केटबॉल टेस्ट जो है सबसे बास्केटबॉल टेस्ट में जो जोहानसन बास्केटबॉल टेस्ट है, यह सबसे पुराना स्किल टेस्ट है, जिसकी शुरुआत 1934 में हुआ। एंड दोस्तों, बास्केटबॉल टेस्ट के अंतर्गत Johansson basketball test, Knox basketball test, Stroop basketball test, Harrison basketball test आता है। इसके बारे में डिटेल में जानने के लिए आप टेस्ट मेजरमेंट इवोल्यूशन के Playlist में जाइए, वहाँ पे सभी चीज़ें आपको डिटेल में मिल जाएंगी। जैसे यहाँ पे जो पेनी कप टेस्ट है वो नॉक्स बास्केटबॉल टेस्ट के अंतर्गत आता है, जिसको उन्नीस सौ सैंतालीस में रॉबर्ट नॉक्स के द्वारा बनाया गया। नॉक्स बास्केटबॉल टेस्ट के अंतर्गत speed speed dribble, wall bounce, dribble shoot, penny cup test आता है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है कि निम्नलिखित में से कौन सा जल चिकित्सा का हिस्सा नहीं है? Which of the following is not part of water therapy? दोस्तों यहाँ पे क्रायो चिकित्सा, cryotherapy, whirlpool bath, contrast bath, ये तीनों जो है जल चिकित्सा का के अंतर्गत आते हैं, बट वैक्स बाथ आपका जल चिकित्सा के अंतर्गत नहीं आता है, यह मोम चिकित्सा के अंतर्गत आता है। यह वैक्स बाथ जो है जल चिकित्सा का हिस्सा नहीं है। वैक्स बाथ में पैराफिन यानी मोम को पिघलाने के बाद विशेष प्रकार का कपड़ा भिगोकर घुटने या दर्द वाले स्थान पर पट्टी की तरह लपेट दिया जाता है। शरीर पर मोम लगाने के बाद यह त्वचा पर खोल बना लेता है, जो आसपास की कोशिकाओं को राहत देने के साथ गर्माहट पैदा करता है। इस थेरेपी से घुटने के दर्द का इलाज किया जाता है। जोड़ों के, खासकर जोड़ों पर जो लगे चोट होते हैं उस पर किया जाता है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, वैगनर वाइल्ड प्रतियोगिता निम्न में से किस श्रेणी में आती हैं? Wagner Wild tournament falls under which of the following categories? तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं यह जो है नॉकआउट टूर्नामेंट के अंतर्गत आता है। नॉकआउट टूर्नामेंट के अंतर्गत आता है। जो हमारा टूर्नामेंट होता है चार प्रकार का होता है, नॉकआउट, लीग या round robin, combination and challenge tournament. Knockout tournament चार प्रकार का होता है, सिंगल नॉकआउट एंड दूसरा कॉन्सोलेशन टूर्नामेंट, तीसरा डबल नॉकआउट टूर्नामेंट, तीसरा चौथा है Wagner Wild elimination tournament. Tournament के बारे में अच्छे से आप पढ़ना चाहते हैं तो आप स्पोर्ट ट्रेनिंग वाले Playlist में जाइए, उसमें आपको टूर्नामेंट के सभी चीज़ें अच्छे से शॉर्ट में ट्रिक के साथ बताया गया है।
क्वेश्चन नंबर चालीस है दोस्तों कि प्रथम बार एस्ट्रोटर्फ पर हॉकी मैच किस ओलंपिक में संपन्न कराया गया? In which Olympic was the hockey match held on AstroTurf for the first time? तो दोस्तों एस्ट्रोटर्फ पर हॉकी मैच संपन्न सबसे पहले कराया गया उन्नीस सौ छिहत्तर का मॉन्ट्रियल ओलंपिक। ठीक है, उन्नीस सौ छिहत्तर का मॉन्ट्रियल ओलंपिक, उन्नीस सौ छिहत्तर का मॉन्ट्रियल ओलंपिक एस्ट्रोटर्फ पर खेला जाने वाला पहला ओलंपिक था। यह विशेष रूप से खेल के लिए कृत्रिम घास का मैदान होता है एस्ट्रोटर्फ। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है कि कौन सा दर्शन अनुभव को जीवन और सफलता की कुंजी मानता है? Which philosophy considerate experience as the key of to life and success? तो दोस्तों जो उपयोगितावाद होता है जिसे हम यूटिलिटेरियनिज्म या एक्सपेरिमेंट या व्यवहारवाद या प्रयोगवाद आदि नामों से जाना जाता है, जिसके जो प्रवर्तक है जॉन डिवी हैं। इसमें अनुभव को ही जीवन की सफलता की कुंजी माना जाता है। एंड आदर्शवाद यानी आइडियोलॉजी के जन्म जाता है प्लेटो, यथार्थवाद रियलिज्म के हैं आपके अरस्तु। क्वेश्चन नंबर बयालीस एंड इस सेशन के लास्ट क्वेश्चन है, लगातार प्रशिक्षण विधि किसके द्वारा प्रतिपादित की गई थी? Continuous training method was propounded propounded by. तो दोस्तों आप जानते हैं जो कॉन्टिन्यूअस ट्रेनिंग मेथड है इसको किसने खोजा था? तो कॉन्टिन्यूअस ट्रेनिंग मेथड को 1920 में अर्नेस्ट वी आकन के द्वारा खोजा गया था। अर्नेस्ट वी आकन के द्वारा खोजा गया था। कॉन्टिन्यूअस जो एंड्योरेंस को डेवलप करता है और कॉन्टिन्यूअस ट्रेनिंग मेथड को जो सहनशीलता डेवलप करने की चार विधियाँ होती हैं, continuous method, interval method, repetition method, competition method. इसी से कॉन्टिन्यूअस मेथड जो होता है ये भी चार प्रकार का होता है, slow continuous, fast continuous, fartlek method, variable pace method. I hope कि दोस्तों आपको अच्छे से समझ में आया होगा। कोई भी क्वेश्चन में डाउट होगा तो कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।